दोस्तों आज 18 जून निर्जला एकादशी मंगलवार की रात वास्तु शास्त्र के अनुसार सोने से पहले घर में इस जगह पर रखे एक मुठी नमक। जीवन के हर कश्टों से, हर दोशों से, चाहे वह शनी दोश हो, वास्तु दोश हो, मंगल दोश हो, तुरंत आपको उस पती, सबसे पहले तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के हमको ये बताईए, क्या आपके घर में आपने अपने लिए एक नमक का डिब्बा अलग से रखा है कि नहीं रखा है, क्योंकि यदि आपके पास अलग से एक नमक का डिब्बा नहीं रखा है, तो आज ऐसे डिब्बे में लिखा हुआ है और वह गुप्ट चीज जैसे ही नमक के डिब्बे में आप छुपाते हैं या रखते हैं, मान के चलिए ना केवल आपको अपने जन्म जन्मांतर की गरीबी, परेशानी, कष्ट और समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी, बलकि आपके जीवन में आपको सु साफ लिखा हुआ है कि यदि एक घर में नमक डिब्बा खाली हो जाता है, तो इस से उस घर की स्थिती पर बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, और उस घर का वास्तु दोश भी खराब होने लगता है। अस्त्र में लिखा हुआ है, तो मान के चलिए, दोस्तों ना केवल आपकी तिजोरी धन से भर जाएगी, बलकि आपके ऊपर धन की वर्षा होगी, यहां तक कि आपकी आने वाली साथ पीडियां भी धन पर राज करेंगी। आपको माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वो आशीरवाद मिले जिसके पश्चात आपके घर पर धन की वर्षा हो। और आपकी आने वाली साथ पीडियां भी पैसों पर राज करें। तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक बिना भगाएं देखिएगा क्योंकि नमक एक बहुत साधारन सी चीज है और नमक लगभग हमारे भारत में हर घर में होता है। किन्तु नमक के उपायों को करना कैसे है ये हर व्यक्ति को नहीं पता होता है। आज इस वीडियो में हम आपको तंत्र शास्त्र के अनुसार नमक के उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन उपायों को यदि सही विधि विधान से सही मुहूर्थ पर आप कर लेते हैं, तो माता लक्ष्मी जी का वो वर्दान और वो आशीरवाद आपको मिलेग जिसके पश्चात आपके जीवन में आपको सफल होने से कोई नहीं रोक पाएगा। देखिए दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिए, कब माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करना है, तो तंत्र शास्त्र के अनुसार को नमक के वह उपाय करने चाहिए, जो आपको हम बता रहे है और ये उपाय यदि आपने सही मुहूर्त पर कर लिए तो ना केवल आपके, बलकि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमतकारी और सकारातमक बदलाव आएगा। ना केवल आपको, बलकि आपके पूरे परिवार को लक्ष्मी का वर्दान और वो आशिरवाद जिसके पश्चात आप लोगों के जीवन में आप लोग बहुत ही आगे जाएंगे, बहुत ही सफल होंगे। जैसे एक मनुष्य के जीवन में उसके खाने का स्वाद नमक के बिना अधूरा होता है। उन्नती कभी भी नहीं होती है और जिस घर में भी नमक का सही प्रकार से उपाय किया जाता है। उस घर की बरकत भी होती है, उस घर की उन्नती भी होती है और उस घर पर सदैव सकारात्मक उर्जा का वास रहता है। दोस्तों हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि नमक को लेकर के वो कौन-कौन सी छोटी बाते हैं जिनका आपको विशेश करके ध्यान रखना चाहिए ताकि रोज मर्रा की जिन्दगी में आने वाली परेशानियों से आप सदैव मुक्त रहे दूसरी तरफ हम आपको नमक के उन उपायों के बारे में बताएंगे जिनको यदि आपने प्राचीन ग्रंथों के अनुसार सही मार्ग पर सही क्रिया अनुसार कर लिया तो न केवल आपके, बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमतकारी और सकारात्मक बदलाव आएगा इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक न केवल अपने लिए बल्कि अपने परिवार के भले के लिए देखेगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए सबसे पहला उपाय जो हम आपको बता रहे हैं वह हैं दरिदरता से मुक्ति पाने का महाउपाय मान लीजिए आपके घर पर दरिदरता ने पैर पसार लिये हैं आपके घर में जितने भी लोग हैं, उनकी आपस में बनती नहीं है। आपके घर के जितने भी लोग हैं, वो जो भी काम करते हैं, उस काम में बहुत सारी परेशानियाओं आती हैं, बहुत बाधाएं आती हैं, आपके घर की उन्नती और बरकत पूरी तरह से रुख चुकी हैं तो उपाय कीजिए जो आपको बता रहे हैं और ये उपाय करने के पश्चात मान के चलिए ना केवल आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा, बलकि आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नती भी होगी, आपके घर का प्रत्येक सदस्य अपने जीवन म नहीं लगाया जाता है, यदि आप गुरुवार के दिन अपने घर पर पोचा लगाएंगे, तो इससे आपके घर पर नकारात्मक उर्जा का वास हो जाएगा, गुरुवार को छोड़ करके आप किसी भी दिन घर पर जब भी पोचा लगाएं, उस पानी में हलका सा नमक डा और उसी सेंधा नमक से पूरे घर का पोचा लगाएगा, यदि आप ऐसा करते हैं, तो मान के चलिए जब भी आप पोचा लगाएंगे, आपके घर की जो भी नकारात्मक शक्तियां होंगी, उनका नाश हो जाएगा, और आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का वास हो जाएग करते हैं, आप परिश्रम करते हैं, परंतु आपको उसका फल नहीं मिलता है, आप ये देख रहे हैं, आपके जीवन में फिजूल खर्ची बढ़ती चल रही है, तो ये महा उपाय कीजिए, जो आपको हम बता रहे हैं, और ये उपाय, यदि आपने सही मुहूर्थ पर सही क हो जाएगा, आपको क्या करना है, देखिए, व्रहस्पतिवार के दिन ही आपको उपाय करना है, व्रहस्पतिवार के दिन सोने से पहले वह एक काम कीजिएगा, एक साधा सा कांच का गिलास लीजिएगा, उसमें भर लीजिएगा, आप लोग गंगा जल, गंगा जल मार्के इस गिलास पर आपको उपर से लाल कपड़ा ढख देना है और लाल कपड़े को बांध देना है। आपके उपर कोई ऐसा दोश होगा, कोई ऐसी दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपको आपकी महनत का फल नहीं मिल पा रहा था। वो दोश हट जाएगा और आपके जीवन में आज जो मेहनत करेंगे, जो परिश्रम करेंगे, आपको उसका फल भी मिलेगा और आप अपने जीवन में बहुत उन्नती करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था दोस्तों, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, अब जो आपको उपाय बताने जा रहे हैं, ये उपाय है, उग्र ग्रह को शांत करने का महा उपाय मान लीजिए। आपके उपर शनी दोश है, आपके चीज को लेकर के बड़ा परिशान है, आपके जीवन में स्थिती खराब होती चली जा रही है, तो आपको क्या करना है, बस आप लोग याद कीजिए। मंगलवार के दिन या शनिवार के दिन आप जब भी दही खाएं, तो उसमें आधा चम्मच काला नमक मिला कर खाएं। दोस्तों, इतना यदि आप करते हैं, तो आपके उपर जो भी शनिदोश है, मंगल दोश है, आपके साढ़े साती चल रही है, आपकी धैया चल रही है। कोई भी ऐसी परेशानी उसका प्रकोप लगभग ना के बराबर हो जाएगा। देखिए, दोश कभी भी समाप्त नह के बराबर हो जाएगा। अब जो उपाय आपको बताने जा रहे हैं, वो है दुरभाग्य से मुक्ति पाने का महा उपाय मान लीजिए। आप चाहते हैं कि आपका दुरभाग्य आपके जीवन से सदैव के लिए दूर चला जाए और आपको आपके भाग्य का साथ मिले, त ये उपाय आपको प्रतिदिन करना होगा और ये उपाय आपको कम से कम 21 दिन तक करना होगा। 21 दिन ब्रस्पतिवार छोड़ करके आप लोगों को जब सुबह नहा रहे हो तो नहाने वाले पानी में एक चम्मच सफेद नमक मिला दीजिए, उसके पश्चात नहाईए। य कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। नमक के बारे में कुछ ऐसे उपाय प्रचलित है, अगर जो मनुष्य से कर ले या अपना ले तो वो निश्चित तोर पर अपनी गरीबी को दूर कर सकता है, वो शीग रही धनी हो सकता है। नमक का ये उपाय रातों रात आपकी किस्मत पलट कर रख सकता है, लेकिन दोस्तों याद रहे दिल से किया हुआ कार्य जरूर सफल होता है। तो दोस्तों भगवान शिव का जैकारा लगाते हुए बीडियो को शुरू करते हैं। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें, हर हर महा देव ओम नमह शिवाय ए आपको पल भर में नौकरी हासिल करा देगा। अगर आप दुश्मन पर विजय प्राप्त करना चाहते हैं, तो मात्र करने भर से इसके दुश्मन पर विजय प्राप्त हो जाती है। नमक के इस उपाये से आपकी हाथों की लकीरें उभर कर आ जाएंगे। घर में बिमारी आपका रोजगार व्यापार ऐसे दोड़ेगा, जैसे मानो उड़ता हुआ पक्षी ये उपाय नहीं आपके बंद किसमत के खोलने की चाबी है। और ये महाचाबी दोस्तों आपको प्राप्त करना है। इस उपाय को करने से चूकना मत नमक के इस उपाय से आप जो चाहोगे वो पाऊगे। करोड़ों का खजाना भी आपको प्राप्त हो जाएगा। यहां तक कि दोस्तों आप किसी को अपने बश में भी कर सकते हैं। अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो नमक का यह उपाय आपका खोया हुआ प्यार वापस दिला देगा। लाखों में बहुत कम लोग जानते हैं नमक का यह उपाय। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ दिल खोल कर इस उपाय को करें, चुपचाप करें और प्रसन्नता के साथ करें। आपका काम उसी दिन से हो जाएगा। दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको बाजार से साधा नमक खरीद लाना ह यानि की डेली बाला जो की कुछ इस प्रकार से दिखता है। आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं तो बाजार से आप 11 रुपए का या फिर 21 रुपए का नमक ले आएं यानि डेली बाला और इसे ला करके आप घर के आगने कोन यानि पूर्व और दक्षिन दिशा में र दिन या जीवन की शुरुआत करने से पहले नए कल की शुरुआत करने से पहले कभी भी आप यह उपाय करें। आप जो चाहोगे वो आपको प्राप्त हो जाएगा तो घर के इस कोने में नमक को अपने सर के उपर से साथ बार उतार कर रख दें। फिर उसके बाद आपको एक मंत्र बोलना है, नमक आप किसी भी पात्र में रख सकते हैं, अब इस नमक को सिद्ध करना है वो मंत्र, मैं आपको बता रहा हूँ, ओम हरीन श्रीम लक्षमी भ्यो नमह दोस्तों, इस मंत्र का आपको 108 बार या फिर 21 बार जाप करना है, दोस्तों ये मंत्र आपको नमक के सामने बैठ कर ही बोलना है, मंत्र परहने के बाद एक दिन के लिए नमक बही पर रहने दे, फिर उसके अगले दिन, यानि सुबह के समय किसी नदी में डाल दे, दोस्तों यहीं वो कोना है, जिस कोने में आपकी परेशानी छुपी होती है, आपकी गरीबी छुपी होती है, आपकी काम्याबी का राज छुपा होता है, पूरे घर का तमाम तरह का राज इसी कोने में होता है, और यह आपके शरीर से ला करके इस कोने में रख देता है, आपको फिर से यही उर्जा वापस अपनी लेनी है, तो आपको करना क्या है? अगले ही दिन वो नमक उठा कर किस उसका बोज हो जाना, सब कुछ जैसे जैसे नमक घुलेगा, उसी प्रकार से आपकी परेशानी भी उस नमक के साथ घुल जाएगी, और पानी में बह कर चली जाएगी, और आपको एक सकारात्मकता का संचार आपको अपने जीवन में प्राप्त होगा। बदलना चाहते हैं, तो यह उपाय जरूर करें। दोस्तों आगे बरने से पहले आप अपनी राशी कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा। यदि कोई उपाय होगा, जिससे आप लाब पा सकते हैं, तो वो आके हम आपके कमेंट में रिपलाई करके बता देंगे, आपको तुरंत लाब हो जाएगा। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि शाम के समय कभी किसी से नमक नहीं लेना चाहिए और नाहीं देना चाहिए। जब आप अपना नमक शाम के समय किसी और को दे देते हैं, तो आपके घर की सुख सम्रिध्धी ही चली जाती साथ ही साथ नमक लेने वाला भी बरबाद हो जाता है। इसी लिए शाम के समय नमक नहीं लेना चाहिए। दोस्तों और नमक मिले पानी से पोचा लगाने से घर में जितनी भी नकारात्म कूर्जा होती है, वो नश्ठ हो जाती है। हफते में दो-तीन बार नमक मिले, पानी से पोच्छा अवश्य लगाए, लेकिन याद रहे, नमक मिले पानी से दोपहर के समय पोचा नहीं लगाना चाहिए। दोपहर में जब कोई व्यक्ती घर की साफ सफाई करता है, तब इससे घर में लक्ष्मी नहीं आलक्ष्मी का वास हो जाता है। माता लक्ष्मी का वास उसी घर में होता है, जिस घर की साफ सफाई सुभह के समय होती हो। शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि सूर्य उदय होने से पहले घर का दर्वाजा खोल लेना चाहिए, नहीं तो माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी, और वो उसी घर में चली जाएगी, जिसका दर्वाजा सूर्य उदय से पहले खोलता हो। क्योंकि सूर्य उदय से पहली जब किसी का दर्वाजा बंध होता है, तब भला माता लक्ष्मी आपके घर में प्रवेश क्यों करेंगी। आपने तो माता के आने का मार्ग ही बंद कर दिया है। इसी लिए सवेरे सवेरे दर्वाजा अवश्य खोल दें और साफ सफाई कर लें। दोस्तों, जादू टोना, तंत्र मंत्र, बुरी शक्ती, बुरी हवा, नजर दोश मात्रे सुपाय को करने से दो मिनट में सब ठीक हो जाएगा करें, नमक का ये उपाय थोड़ा सा डेली वाला नमक लें और थोड़ा सा आटा ले। साथ की संख्या में साबुत लाल मिर्च ले, उसमें डंठल होना चाहिए। एक टुकड़ा कोयला ले और थोड़ी सी हल्दी अब इन सभी चीज़ों को कागज में लपेट कर उसकी नजर उतारें, जिसे नजर लग गई हो, सर के उपर से साथ बार घुमाएं और चुपचाप इसे अगनी में जला दें। अगनी, आप किसी पात्र में घर में ही जलाएं दोस्तों, आप यकीन नहीं करेंगे, एक मिनट में सारी नजर उतर जाएगी, ये उपाय जब आपके उपर नजर ही नहीं होगी, तब आप काम्याबी की ओर बढ़ेंगे, क्योंकि नजर लगने से हम कुछ नहीं कर पाते हैं। इसलिए इसका उतरना भी है जरूरी। दोस्तों, आज मैं माता रानी की सौगंध खाता हूँ। यदि आपने नमक का यह उपाय कर लि दोस्तों, सबसे पहले आपको यह याद रखना है कि कभी किसी का नमक भूल कर भी मत खाना, यदि भूल बश आपसे यह पाप हो गया है, यह गलती हो गई है, तो उसका नमक कैसे भी करके अदा कर दें। यदि आपने किसी का नमक खा लिया है, तो उसके जितने भी पाप हो इस लिए हमारे बजुर्ग कह गए हैं कि कभी किसी का नमक नहीं खाना चाहिए। होगा कि नमक का हक अदा करना है। इसलिए सोच समझ कर किसी का नमक खाएं। आपने शादी पार्टियों में भी देखा होगा कि जब हम किसी के यहां खाने जाते हैं, तो उसको न्योता या पैसों की भेंट या उपहार जरूर देते हैं, ताकि उसके नमक का कर्ज हमारे उपर ना रहे। बेइमान व्यक्ति का अभी नमक नहीं खाना चाहिए, नहीं तो उल्टा आप पाप के भागिदार हो जाएंगे। दोस्तों, यदि किसी शुभ हवसर पर एक नमक का पिसा हुआ, पैकेट 100 ग्राम उडद की काली दाल पान, 100 ग्राम चावल 50 ग्राम सूखी, लाल मिर्च एक पानी की बोतल, और 100 ग्राम सरसों के तेल की बोतल, 101 दक्षना के साथ यानी 101 रुपे के साथ, यदि पूर्णिमा अमावस्या या शनिवार मंगलवार, या फिर गुरुवार के दिन, यदि किसी गरीब व्यक्ति को दान में दिया जाए, तो मैं ईश्वर की सौगंध खाता हूँ, भगवान की स श्वासन देता हूँ, यदि यह कारगर सिध ना हो, तो हमारे चैनल स्मायल फैमिलीज को अनसब्सक्राइब कर देना आगे आपकी मर्जी, दोस्तों नमक का उपाय कई सालों से किया जाता रहा है, यदि आपके घर में दरिद्रता का वास हो गया है, आपके घर में दुख ह परेशानी है, ग्रह कलेश परिवार में मन मुटाव घर की सुख शान्ती हो गई है, भंग तब यह उपाय करें, लक्ष्मी माता का नाम लेकर एक बाल्टी में साधा पानी लें और पांच चम्मच नमक डालें, तब आप पोंचा लगाएं, लेकिन याद रहे, जब आप प पोंचा लगाते समय अपने मुख से पांच बार बोलते जाना है, मैं स्माइल फैमलीज, आपको यह भरोसा दिलाता हूँ, आपके घर से दरिद्रता नकारात्मक उर्जा सभी परेशानी दूर भाग जाएगी, दोस्तों, क्योंकि जो समुद्र से नमक आता है, वह माता लक लक्षमी का स्मरण अवश्य करना चाहिए, इससे जो दरिद्रता होती है, परेशानी होती है, दुख होते हैं, तकलीफें होती हैं, सब भाग जाती हैं, और माता लक्षमी का आगमन आपके घर में होता है, अस्थाई रूप से होता है, समस्त बिगड़े, कार्य परिपूर और सफल हो जाते हैं, नमक का पोछा, माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए, हफते में दो बार कम से कम दो बार जरूर लगाना चाहिए, दोस्तों, यदि घर में नमक कम हो गया है, तो यह दुर्भाग्य का संकेत माना जाता है, आपके घर में अस्थाई रूप से माता लक्ष मी दूर जा सकती है, नमक का पात्र कभी खाली मत रखना, नमक जैसे ही कम हो जाए, तुरंत दोल कर बाजार से नमक लाकर डब्बे में डाल देना चाहिए, डब्बे में भर देना चाहिए, नमक का खाली डब्बा घर में रखने से घोर अशुभ माना जाता है, देखिए, जब आपके घर में नमक होता ही नहीं है, तब लाजमी है, आप बर्बाद हो जाएंगे, आपकी जिन्दगी बेरंग हो जाएगी, नमक का मनुष्य के जीवन में उतना ही महत्व है, जितना आप जल पीते हैं, जितना जल पवित्र है, उतना ही आपके जीवन में नमक का सरवो प्रिय महत्व है, दोस्तों, घर में यदि नमक कम हो जाए, नमक खत्म हो जाए, तो माता अन्न पूर्णा भी आपके घर से चली जाती है, इसलिए मैं स्मायल फैमलीज आपको ये भरोसा दिलाता हूँ, कि कभी अपने घर के डब्बे से नमक खत्म मत होने देना, पूरा घर आपका कंगाल हो सकता है, आप बरबाद हो सकते हैं, घर से माता लक्षमी हमेशा के लिए जा सकती है, क्रोधित हो सकती है, नमक जब आप बाजार से लाकर डब्बे में डालें, तो माता अन्न पूर्णा का नाम अवश्य ले लें, और नमक माथे से लगाकर चूम कर इससे घर में कभी भी अंधन की कमी नहीं होती और जो भी यह नमक खाता है उसका जीवन सरल और भाग्य पूर्वक हो जाता है शरीर स्वस्थ हो जाता है वो शरीर कभी आपवित्र नहीं होता कभी बीमार नहीं पड़ता दोस्तों Smile Families Channel एक सटीक और धर्म शास्त्रों पर लिखित आधार पर लाल किताब पर लिखी आधार पर बुजुर्गों से मिली प्राप्त जानकारी गुरुओं द्वारा मिली जानकारी ही प्राप्त और प्रदान करता है हमारी तरफ से आपको कोई भी धोखा धड़ी और धर्म के आधार पर जूटा वीडियो और सामगरी प्रदान नहीं करता शास्त्रों से मिली जानकारी से हम मनुष्य को सम्मान पूर्वक यश प्रदान करते हैं स्माइल फैमिली जैनल के असी लाख फॉलोर्वर्स हैं और हम कभी किसी के साथ धोखा नहीं करते नमक के हम बारी बारी आपको उपाए बताएंगे जो आपको अच्छे लगे वह जरूर करना ये उपाए हजार प्रतिशत कारगर सिध्ध उपाए हैं दोस्तों यदि आपके घर में कीडे निकल रहे हैं घर के कोनों से कीडे मकोडे निकल रहे हैं मकडी के जाल बार-बार पड़ जाते हैं तब आप एक खाली पानी की बोतल ले और उसमें सादा पानी भरे और दो चम्मच 100 एमल पानी की बोतल में दो चम्मच नमक डाल दें बोतल स्प्रे वाली होनी चाहिए और उसी बोतल में नमक के साथ एक कपूर की टिकिया तोड़ कर उसका पाउडर डालें नमक में हजार गुना एंटिबाइयोटिक गुन पाये जाते हैं जो बैक्टीरिया को नश्ट करते हैं, कीडे मकोडे भाग जाते हैं, इसकी सुगंद से जहरीले कीडे भाग जाते हैं, तभी तो समुंदर के जो सांप होते हैं, वह जहरीले नहीं होते। देखिए नमक मिले, पानी की बोतल से उस जगहे पर स्प्रे करें, जहां पर मकडी के जले हैं या जहां से कीडे आ रहे हैं, दो बारा वहां से कीडे निकलना बंद हो जाएंगे, कीडे उस रास्ते से नहीं आएंगे, आपके घर से भाग जाएंगे, यह है उपाय और तरीका scientific reason है, वैज्यानिक द्वारा बनाया गया, यह है उपाय है, देखिए, वीडियो को लाइक जरूर करें, बाद में आप लाइक नहीं करते हैं दोस्तों, अगर आप किसी की मैयत से आ रहे हैं, तब ऐसी स्थिती में कपड़ों को नमक के पानी से धोना बहुत ही उचित बताया गया है नमक के पानी से यदि ऐसे कपड़ों को धोया जाए तो बहुत ही शुभ माना जाता है क्योंकि शम्षान घाट से जो भी व्यक्ति हो करके आता है किसी की मैयत से हो करके आता है तो ऐसे कपड़े आप अवित्र हो जाते हैं ऐसे कपड़ों पर कई ऐसे बैक्टीरिया चिपक जाते हैं. पनप जाते हैं जो व्यक्ति को बीमार डाल देते हैं. उसके घर में नकारात्मक्ता का साया तथा वास हो जाता है. उसके जीवन में घोर अंधकार आ सकता है. क्योंकि नमक में हजार गुना बैक्टीरिया को नश् पल्स आ जाते हैं, दाने मोटे मोटे हो जाते हैं, चहरा सूज जाता है. तब ऐसी स्थिती में एक कटोरी में थोड़ा पानी लें और नमक आधा चुटकी नमक डालें और रुई की सहायता से कॉटन की सहायता से चहरे पर लगाएं, पूरे चहरे पर लगाएं. इससे चाय नहीं पीना चाहिए. वह चाय जहर बन जाती है. चाय और पती के मिलन में यदि नमक डाला जाय तो और इसे जो भी मनुष्य पिता है. उसकी हड़्डियां गल जाती हैं. सूर्मा बन जाती है. नमक कम मात्रा में खाना चाहिए, नकम ना ज्यादा सीमित मात्रा में नमक खाने से शरीर, आरोग ये तथा सौभाग ये पूर्वक जीवन के साथ बल पूर्वक खड़ा होता है. देखिए, शूगर की बीमारी बाले लोगों के लिए ज्यादा नमक खाना सुरक्षित नहीं. दोस्तों, यदि नमक के डब्बे में दो लौंग डाल कर रखी जाएं, तो बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है. इससे घर में माता लक्षमी का वास होता है. नमक के डब्बे में दो लौंग जरूर डाल कर रखना चाहिए. यदि आप लोहे के बर्तन में नमक रखते हैं, लोहे के डब्बे में नमक रखते हैं, तो इससे आपका राहु अत्यंत क्रोधी हो सकता है. राहु केतु आपके पीछे लग सकते हैं. आपके घर में राहु काल तथा भगवान शनी भी आपसे क्रोधित हो सकते हैं. लोहे मे और शोक का कारण बन जाता है, नमक को किसी प्लास्टिक के पात्र में भी नहीं रखना चाहिए, Smile Families चैनल कभी आपके साथ धोखा नहीं होने देगा, वीडियो के अंत तक बने रहना हम नमक के और भी कई उपाय बताएंगे, जो बहुत ही गुप्त राज हैं, ये उपाय शाय उसके शरीर पर डाल कर दफना दिया जाए, तो कीडे मकोडे जानवर पर नहीं लगते, आराम पूर्वक बिना किसी बुरी स्मैल के साधन गलन के बीमारियां फैलने का डर 100% खत्म हो जाता है, और बॉडी बहुत जल्दी गलकर नश्ट हो जाती है, मिट्टी में मलिन हो ज जाती है, यदि किसी जानवर को ऐसे दफनाया जाए, तो बुरी बद्बू नहीं आती, आस पडोस मोहले में बीमारी का खत्रा करोड परसंट खत्म हो जाता है, दोस्तों, वास्तु शास्त्र के अनुसार यदि बाथरूम में कांच के प्याले में नमक भर कर किसी कोने में तो घर का वास्तु खत्म हो जाता है, बाथरूम में पॉजिटिव एनरजी का संचार होता है, और यह नमक जैसे जैसे कम होगा, वैसे ही घर की आर्थिक स्थिती मजबूत होगी, और नहाने से सूक्ष्म कीटानू का खत्रा कम हो जाता है, लेकिन याद रहे, हर महीने नमक बदलते रहे, बचे हुए नमक को बहा दें, फिर यह प्रक्रिया करें। आप भी जरूर करें, और फायदा और इसका लाब आपको 100% मिलेगा। दोस्तों, एक्सपर्ट मानते हैं, यदि नमक के गरम पानी से और उसमें थोड़ा सरफ डाल कर, यदि चांदी के गहने साफ किये जाएं, तो उसमें चमक आती है। दोस्तों, वास्तु शास्त्र के अनुसार यदि काले कपड़े में डेली वाले नमक को बांध कर तकीये के नीचे सिरहाने रख कर सोया जाए, तो यह हमारे अंदर जितनी भी नकारात्मकूर्जा होती है, उसे सोक लेता है। और सुबह इस नमक की पोटली को कहीं पर छुपा कर रख दें, और दोबारा जब आप सोएं, तो फिर दोबारा रख कर सो जाएं। यह प्रक्रिया लगातार एक हफते तक करने से लाभ मिलता है। इससे आपके अंदर की नकारात्मकूर्जा नश्ट होती है, और सुबह की शुरुआत पॉजिटिव रूप से होती है। पॉजिटिव को खीचने की सबसे ज्यादा शक्ति होती है, और नकारात्मकूर्जा अपने आप ही मर जाती है। इसी लिए नमक का हमारे घर में होना बहुत ही आवश्यक है, ताकि हमें हर बुराईयों से बचाव मिले।